नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ वंदना। bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar आगामी 2024 के लोकसभा चुनाव में जुट चुके हैं और खुले मन से उन्होंने कहा है कि तमाम देश के विपक्षी पार्टियों को एकजुट करना है और BJP को 50 सीटों पर सिमट देना है। हमारे साथ बात करने के लिए हैं aam janta party राष्ट्रीय के राष्ट्रीय अध्यक्ष vidyapati chandravanshi और इनसे जानेंगे कि आगामी जो लोकसभा का चुनाव होने वाला है, अभी से सभी पार्टियां जो है तैयारियों में जुट चुकी है। ऐसे में जो मुख्यमंत्री जिस जिन चीज़ों को लेकर के आगे चल रहे हैं, क्या उस पर खरे उतर पाएंगे?
देखिए, ये उनका बयान है कि 50 सीट पर सिमट देंगे। खैर, ये तो अलग बात है, चूँकि भारतीय जनता पार्टी ने भी सिमटने का काम किया है और जैसा उनका आरोप है कि भारतीय जनता पार्टी ने चाल चल के मुझे 43 सीट पर सिमट दिया, तो बदला लेने का प्रयास तो हर कोई करते हैं समय पर, वो विषय अलग है। लेकिन जहाँ तक सवाल है केंद्र में भारतीय जनता पार्टी को डिफीट करना और इन सब बिंदुओं पर, और जिस तरह से अभी बातें चल रही है कि ये मुख्य प्रधानमंत्री का चेहरा nitish kumar हों, तो सवाल ये उठता है कि जब हम लोग इस बात को देखते हैं कि जब नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बनने के लिए जब बातें चलना शुरू हुई, जिस तरह अभी nitish kumar जी की बातें चल रही है कि, तो हम लोग उस समय ये देख रहे थे कि गुजरात मॉडल की बात हो रही थी। तो क्या गुजरात मॉडल की बात करके प्रधानमंत्री बने नरेंद्र मोदी जी, तो bihar से bihar मॉडल की बात करके प्रधानमंत्री बनने की जो आकांक्षा है, तो क्या bihar मॉडल गुजरात मॉडल को टक्कर दे सकेगा? यहाँ पर ये एक विषय है कि अब bihar मॉडल को गुजरात मॉडल को टक्कर देना है, तो वो ये परिस्थिति उभर के सामने आई है और जनता के सामने इस बातों को रखना होगा कि bihar मॉडल जो है वो गुजरात मॉडल से ज़्यादा बेहतर है। तो अब सवाल यह है कि मुख्यमंत्री जी कैसे इस बातों को जनता के बीच में रखते हैं। और जहाँ तक अनुभव की बात है तो 4 टर्म इनको मुख्यमंत्री रहने का अनुभव इन्हें भी है, और चार, चार टर्म मेरे अंदाज से शायद नरेंद्र मोदी जी को भी 4 टर्म का शायद अनुभव था। तो इन सभी बातों को लेकर सिमिलरिटी है, लेकिन एक चीज़ इनको जो परिस्थिति उभर के सामने आ रही है कि अभी जो जितनी विपक्षी दल है, सभी विपक्षी दल परेशान हैं भारतीय जनता पार्टी से। अब उसका कारण कोई ये बताते हैं कि भाई ये सीबीआई का दुरुपयोग कर रहे हैं, कोई कहता है ईडी का दुरुपयोग दुरुपयोग कर रहे हैं, तो कोई राय bihar में जैसे ईडी को रोकने की बात हुई, सीबीआई को रोकने की बात हो रही थी विदा, तो इन सब बिंदुओं को जब भी आप हम लोग देखते हैं अपने नज़र से, तो हम लोग को ये लगता है कि रोकने की बात तो हो गई, लेकिन जब मुख्यमंत्री जी इन बिंदुओं पर जो सारा विपक्ष परेशान है और सारा विपक्ष जब एक रास्ता खोज रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के इस हमला से हम कैसे बचें, तो ये समय बहुत अनुकूल एक उत्पन्न हुआ है कि ये सभी परेशान होकर के एक विकल्प खोज रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो विकल्प के तौर पर कोई ऐसा ही चाहिए ना व्यक्ति जो उसको डिफीट दे सके।
हम्म। हम्म।
तो bihar मॉडल डिफीट देगा कि नारायण मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी का मॉडल डिफीट देगा। तो इन सभी बातों को, लेकिन मुद्दा ये है कि परेशानी जो सबको है, सबसे उभरना चाह रहे हैं सारी दलें, और इन्हीं कारणों से ये एकजुट भी हो रही हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन एक बात साथ में है कि अंदर में मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री बनने का सपना कोई एक मुख्यमंत्री को नहीं है।
हम्म। हम्म।
वहाँ पर परिस्थिति एक खड़ी होगी कि अंदर में सपना कई मुख्यमंत्री को प्रधानमंत्री बनने का प्रधानमंत्री बनने का सपना लेके उस उस जगह बैठेंगे, और वहाँ पर वो अपना अपने सपना को जो लेकर के आज संजोए हुए हैं कि हम भी अंदर से दावेदार हैं, तो वो देखने की बात होगी कि उस समय कौन अपने साथ समझौता करते हैं और मुख्यमंत्री जी को प्रबल दावेदार बनाते हैं प्रधानमंत्री का, ये तो देखने का विषय है।
ये Nitish Kumar भी कह चुके हैं। हम्म। हम्म। लेकिन जिस तरह से BJP कह रही है कि महागठबंधन की सरकार Nitish Kumar ने बनाई, ऐसे में पॉलिटिक पॉलिटिकल एनडीए को जो है खराब करने का काम Nitish Kumar ने किया। Nitish Kumar के बारे में यह भी BJP ने कहा कि जिस रास्ते को अपनाए हुए हैं उस रास्ते पर कभी सफल नहीं होंगे, क्योंकि आगामी दूर दूर तक नरेंद्र मोदी को कोई भी मतलब ऐसा मतलब अभी तक कोई सामने नहीं है कि जो कि उनको टक्कर दे सके। तो कितनी चुनौती होगी Nitish Kumar के सामने, क्योंकि ये कोई मामूली लड़ाई नहीं है, डायरेक्ट नरेंद्र मोदी की टक्कर में मतलब बातें कही जा रही है।
देखिए, जब इस विषय पर हम लोग अपने विचार करते हैं तो हम लोगों को ये दिखता है कि ऐसा कोई भी नहीं होता है जो आज आजीवन और माने सब दिन जो है सो अगर प्रधानमंत्री बन गया तो वही प्रधानमंत्री रहेगा, उसको कोई टक्कर नहीं दे सकता है, ये कहना तो मुश्किल है और गलत भी है। इसलिए क्योंकि जब आप किसी पद पर हैं और उस जगह हैं तो टक्कर देने वाला तो पैदा हो जाता है, वो सब दिन ये बात है, ये ये बात जो है और राजनीति में ही नहीं, हर जगह ये टक्कर अगर आप ये समझेंगे कि हम मोनार्क हैं, हम सब दिन मोनार्क मोनार्क बन के रहेंगे, नहीं, वो नहीं होता है।
हम्म। राजनीति में कुछ भी संभव है। हम्म। हम्म।
वो आपको टक्कर देने वाला समय, परिस्थिति और टक्कर देने वाला पैदा हो जाता है। इसलिए इस विषय पर कहना गलत है कि नरेंद्र मोदी को कोई टक्कर देने वाला नहीं, ये नहीं है। हाँ, ये है कि ठीक है, हम लोग वो भी प्रयास कर रहे हैं, ये लोग भी प्रयास कर रहे हैं, यहाँ तक चलेगा, लेकिन ये तो बड़बोलापन है कि कोई किसी को टक्कर नहीं दे सकता है।
हम्म।
तो इसलिए इन सब बातों से हम ये नहीं रखते हैं।
हम्म।
और जहाँ तक सवाल है प्रधानमंत्री के रेस में चलने का, तो ये कहीं न कहीं ये जो का ये हुआ है, जो bihar में जो घटनाएं हुई है, उसका मुख्य कारण अब स्पष्ट हो रहा है कि यही है।
हम्म। अच्छा, एक सवाल यह भी है कि जब से bihar में महागठबंधन की सरकार बनी है तो एक तरफ देखा जाए कि अपराध के ग्राफ जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। क्या लगता है कि nitish kumar के लिए ये बड़ी चुनौती है, क्योंकि nitish kumar ने कहा कि सुशासन की सरकार है, पर ये चीज़ें देखी नहीं जा रही है?
देखिए, अपराध का ग्राफ जहाँ तक सवाल ये है, तो जहाँ जिस समय वोट की बात होती है उस समय जनता ये, हाँ, जब त्रस्त हो जाती है, जिस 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 समय लालू यादव की सरकार थी, मुझे याद है कि जंगल राज कहा गया था, ये माननीय मुख्यमंत्री जी ने ही जंगल राज कहा था।
हम्म।
तो मेरा ये कहना है कि त्रस्त तो जनता तब होती है जब अति पहुंच जाता है तब।
हम्म।
तो जैसे आम लोग उससे परेशान हो जाएं, एकदम जो शहर का एक वातावरण है वो आपराधिक घटनाएं लगातार हो रही है, अपहरण हो, इस तरह से जब घटनाएं होती तो वो बहुत ये रहता है। लेकिन जब एक दायरे में है तो वो चुनाव के समय ये सब मुद्दा जो है थोड़ा पीछे हो जाता है। और माननीय मुख्यमंत्री जी, इससे पहले जो लालू जी का राज में जो लोगों ने देखा है, जो आज भी वोटर हैं, तो वो तुलनात्मक तो उस तरह की घटनाएं अभी उतनी नहीं हो रही है जितना उस समय हुआ था। तो इसलिए जनता अभी कंसीडर कर सकती है इस बिंदुओं पर कि जो आपराधिक घटनाएं हो रही है वो आपराधिक घटनाएं उस हद तक अभी नहीं पहुंची है जिस हद पर एकदम सरकार को बदल दिया जाए या माननीय nitish kumar जी को कह दिया जाए कि ये एकदम फेल्योर हैं, ऐसी स्थिति अभी नहीं आई है।
एक आखिरी सवाल है और कि bihar, bihar सहित तमाम जगहों पर स्मार्ट सिटी की बात की जाती है, लेकिन लगातार निगम कर्मी जो हैं वो हड़ताल पर हैं। शहर में चारों तरफ कचरा का अंबार लगा हुआ है, यानी कि शहर को नरक बनाने की स्थिति में अभी जो है निगम कर्मी जो है एकदम उस, उसी मोड़ पे ला करके खड़ा कर दिए। इससे कई तरह के, के जो है चीज़ें हो सकती है, क्योंकि बीमारी हो और अन्य चीज़ों का सामना करना पड़ सकता है।
देखिए, ऐसा है, इस विषय पर क्या कहा जाएगा, इस विषय पर तो ये कहना है कि भाई ये निगम कर्मी हैं, उनका मांग है तो सरकार है और निगम कर्मी है तो मांग चलता रहेगा सब दिन और इस तरह का होता जाएगा।
हम्म।
और जहाँ तक स्मार्ट, स्मार्ट सिटी की बात है तो मैं समझता हूँ कि जिस तरह से स्मार्ट सिटी का ये प्रोजेक्ट आया है और जिस तरह से काम हो रहा है, वो निकट भविष्य में कहीं स्मार्ट सिटी हम लोगों को नज़र नहीं आ रही है।
हम्म। बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना है aam janta party राष्ट्रीय के राष्ट्रीय अध्यक्ष Vidyapati chandravanshi का। साफ तौर से इन्होंने कह दिया है कि कोई भी आजीवन के लिए किसी भी पद पर नहीं स्थापित होता है, हर, हर कोई उस रेस में जरूर आता है और उसी रेस में nitish kumar हैं। इसका बस इतना ही, बने रहिए news4Nation के साथ। धन्यवाद।